हे गाइस, होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। मैं हूं आपका educator mister virendra singh। Hope कि आप सभी लोग ठीक है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि what should be your top, uh, top strategies for the 10 days. आपकी जो स्ट्रेटजीज है वो बाकी के 10 दिनों में क्या होने वाली है। बात करें तो आपने प्रिपरेशन तो कर ही रखा होगा और ये इस वीडियो में ये नहीं बताने वाला हूं कि जिन्होंने जो कुछ भी नहीं पढ़ा है वो कैसे क्वालिफाई करने वाले हैं। मैं इस वीडियो में बस इतना सा बात करने वाला कि जिन्होंने थोड़ी बहुत पढ़ाई कर रखी है वो थोड़ा सा और कैसे मेहनत करके जो है पढ़ाई कर सकते हैं। इसके लिए पढ़ाई करने का मतलब और उसको गार्निश कैसे कर सकते हैं, इंप्रूव कैसे कर सकते हैं। जैसे सब्जी बनाते हैं तो धनिया डाल देते हैं तो टेस्ट बन-, बढ़ जाता है, वैसे ही आपको इस पर्टिकुलरली केस में काम करना है। सवाल ये आता है कि इन 10-15 दिनों में जो आपके पास समय बचा हुआ है क्या करेंगे आप। पहली चीज, अब कोई नई चीज पढ़ने का जो है वक्त नहीं रह गया है। नई चीज पढ़ने का जब वक्त नहीं रह गया है तो सीधी सी बात यह है कि पुरानी चीजें पढ़िए। पुरानी चीजें जो कुछ भी है, जो कुछ भी आपने अभी तक पढ़ रखा है उन सारी चीजों को जो है अब तक आप पढ़ते रहिए। जो कुछ भी आपने पढ़ रखा है मतलब biochemistry, cell biology या जो भी आपका इंपॉर्टेंट रहा हो कि नहीं मैंने ये पढ़ा है एक्सेल के लिए या बायोटेक्नोलॉजीज के लिए मैंने ये पढ़ा है, उन सभी चीजों को जो है अब रिवाइज करने का और रिकॉल करने का वक्त आ चुका है। रिकॉल सिर्फ इंफॉर्मेशन को ही नहीं करना है, रिकॉल फॉर्मुलेज को भी करना है। आप क्या करिए कि एक क्विक टर्म जो है रिकॉलिंग करना शुरू कर दीजिए। क्विक टर्म रिकॉलिंग क्या हो जाता है, इसके ऊपर अगर हम चर्चा करें तो उस रिकॉलिंग का सीधा सा मतलब यह है, ठीक है, जरा समझते हैं कि what should be the meaning. अगर हम बात करें तो क्विक टर्म रिकॉलिंग, ठीक है ना, क्विक टर्म रिकॉलिंग का मतलब यह है कि आपके पास जो टर्म्स है, जितने भी आपके पास टर्म्स है, उन टर्म्स को क्या करिए, लिखिए। उन टर्म्स को स्पेसिफिकली लिखिए जो भी आपके ट-, पास टर्म्स है। टर्म्स क्या हो सकते हैं कि जैसे कि पॉलीमरेज, मैं अगर पॉलीमरेज की बात करूं कि पॉलीमरेज क्या है, टर्म्स दूसरे शब्दों में अगर हम बात करें तो क्या लिख सकते हैं, दूसरे शब्दों में कि पॉलीमरेजेस है वो क्या यूज होते हैं, हेलिकेजेस है वो क्या यूज करते हैं हम, हेलिकेजेस का क्या यूज है। इसके बाद हमें ये कि टोपो आइसोमरेजेस के क्या यूज है। तो ये सारे जो है कई स्पेसिफिकली टर्म्स को मैंने सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे आपको बोला कि इन सब ऐसे टर्म्स जो हैं, एक ए फोर सीट लीजिए और उस ए फोर सीट पे क्या करिए कि उन सारे टर्म्स को लिस्ट आउट कर लीजिए जिस भी यूनिट का आप प्रिपरेशन कर रहे हैं। उन यूनिट्स को क्या करिए कि रिवीजन करने की कोशिश करिए। रिवीजन मतलब टर्म्स को देखिए और रिकॉल करिए। साथ में आप सभी लोगों के पास एक फॉर्मूला सीट भी तो अपीयर होगा, ठीक है ना। फॉर्मूला सीट क्या हो सकता है कि एक आपने कहीं ना कहीं फॉर्मूला सीट भी बना रखा होगा जिसमें डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूलेज को जो है आपने लिखा होगा। ये भी तो जरूरी है। अगर आपने डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूला सीट नहीं बनाया है और उनको लिखने की कोशिश नहीं करी है तो अभी भी मौका है।
एक फॉर्मूला सीट बना लीजिए। ए फोर सीट पे जो है दो तीन पेजेस लगेंगे और उनको जो है प्रॉपर जितने भी एंजाइम के फॉर्मुलेज है, प्रोटीन के फॉर्मुलेज है, क्योंकि GATE में न्यूमेरिकल पूछे जाने के चांसेस जो है वो ज्यादा होते हैं, इसलिए बेहतर ये होता है कि आप उन पर्टिकुलरली जो, अ, कह सकते हैं फॉर्मुलेज है उनको लिख लें। तो टर्म्स को लिख लें और फॉर्मूले को लिख लें। जब दोनों चीजों को आप लिख लेंगे तो उनको प्रॉपरली रिकॉल करने की कोशिश करें और रिकॉल करें। जब आप रिकॉल करेंगे सो डेफिनेट सी बात यह होती है कि क्या हो जाता है, रिकॉलिंग करते वक्त, रिकॉलिंग करते वक्त आप कोशिश करें कि आप नोट्स को ना देखें। अगर कहीं पे आप फंसते हैं तब आप नोट्स देखने की कोशिश करें, ठीक है। तो ये काम करें। जैसा कि मैंने अभी तक आपको क्या बताया, मैंने आपको यही बताने की कोशिश करी कि आप एक क्विक टर्म रिकॉलिंग करिए, क्विक टर्म रिकॉलिंग, और दूसरा जो है वो फॉर्मूला, फॉर्मूला की करनी, ठीक है ना। क्विक टर्म रिकॉलिंग करना है और दूसरा जो है वो फॉर्मूले की बात करनी है। तीसरा इंपॉर्टेंट चीज, ये आपके टेन डेज चलनी चाहिए। फॉर्मूले की रिकॉलिंग, टर्म्स की रिकॉलिंग, ये कब तक चलनी चाहिए? जब तक कि एग्जाम नहीं हो जाता। कब तक? एग्जाम डेट तक। जब तक एग्जाम नहीं होता तब तक जो है ये आपका चलते रहना चाहिए। अब सवाल ये आ जाता है कि इन दोनों चीजों के बाद, टर्म रिकॉलिंग के बाद तीसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या बच जाती है? तीसरी इंपॉर्टेंट चीज के ऊपर जब बात करूं तो वो बच जाता है आपका प्रैक्टिस। क्या हो जाता है? प्रैक्टिस। प्रैक्टिस की बात करते हैं। जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। Practice makes man and women perfect. More practice, more application of knowledge. Practice भी सही क्वेश्चन का करना है। अब कई लोग प्रैक्टिस में कुछ गलतियां करते हैं, गलतियों के तौर पे बात करें तो वो रटते हैं, रट्टा नहीं मारना है। याद रखना कि आपको रट्टाफिकेशन नहीं करना है, आपको जो भी चीज है उसको कैसे सॉल्व करना है, जो भी क्वेश्चन है उनको कैसे सॉल्व करना है, ये आपको पता होना चाहिए। अगर कोई भी चीज आपको कैसे सॉल्व करना है ये आपको नोन है तब तो बात ठीक है, लेकिन अगर कैसे सॉल्व नहीं करना ये आपको नहीं पता है तो फिर गड़बड़ सी बात है, ठीक है। तो कुछ बेसिक चीजों के ऊपर मैंने पहले बात करने की कोशिश करी। पहली चीज जो आपको करना है, टर्म्स की रिकॉलिंग करनी है, वो भी क्विक रिकॉलिंग। ये एक क्विक रिकॉलिंग करिए। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज मैंने आपसे बात करी कि आप जो है फॉर्मूले सीट बना लीजिए, क्योंकि न्यूमेरिकल्स भी आते हैं काफी ज्यादा, फॉर्मूला का कर लिया। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज जो है आपको करना है practice. Practice makes man women and perfect, जैसा मैंने बोला। याद रहे कि प्रैक्टिस कितना करना है, कम से कम 2008 से लेके 2022 तक के जितने भी क्वेश्चंस है वो सब कर डालिए, चाहे आप बीटी के हैं चाहे एक्सेल के, डज नॉट मैटर। आपको बीटी के भी पीवाईक्यूज एंड एक्सेल के पीवाईक्यूज की ही बात कर रहा हूं, बहुत ज्यादा अगर नहीं भी अवेलेबल है तो ये भी कर जाइए।
कहां से मिलते हैं? गूगल पे मिल जाते हैं पीवाईक्यूज। तो करना बहुत जरूरी है प्रैक्टिस। ये तीन चीजें आपके अब चलनी चाहिए, quick recalling, daily, formula and practice. लगभग क्विक रिकॉलिंग कितने घंटे, अगर आपको ऑन एन एवरेज चार घंटे आपके पास मिलते हैं तो आप रिकॉलिंग पे एक घंटा दीजिए क्विक रिकॉलिंग पे, या 1.5 आवर्स दे दीजिए क्विक रिकॉलिंग पे, 5.5 आवर्स दे दीजिए फॉर्मूला पे, और प्रैक्टिस के लिए जो है दो घंटे दीजिए। प्रैक्टिस और रिकॉलिंग का जो है बैलेंस बराबर होना चाहिए, ये चीज ध्यान रखे रहे। सवाल इसके बाद ये आ जाता है कि अब ये तीनों चीजें तो चलनी चाहिए, इसके बाद क्या, ठीक है ना, व्हाट शुड आफ्टर दिस। तो इसके बाद जो चीज आपको करनी है वो करना है अपने मेंटल लेवल के लिए थोड़ा बहुत काम। जरा सा समझिएगा, पढ़ाई तो आप लोग कर ही रहे हैं, पढ़ाई के साथ ये समझ में आता कि हमारे पास टोटल कितने होते हैं GATE में, लगभग पैंसठ क्वेश्चंस। कितने क्वेश्चंस होते हैं? लगभग पैंसठ क्वेश्चंस। आवर्स कितने मिलते हैं? लगभग थ्री आवर्स, यानी कि टोटल 180 मिनट्स, टोटल 180 मिनट्स मिल जा रहे हैं। तो इसका सीधा सा तात्पर्य यह है कि अगर मैं इनको लगभग देखूं तो पर क्वेश्चन जो है वो थ्री मिनट्स मिल रहा है। पर क्वेश्चन आपको कितना मिल रहा है? थ्री मिनट्स मिल रहा है। अब यही चीज आपको समझने की जरूरत है कि अगर आपको पर क्वेश्चन थ्री मिनट मिल रहे हैं तो बहुत मोर देन इनफ है, क्योंकि कई सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे GATE में जो आपको आएंगे, जो आपको आएंगे, या कई ऐसे होंगे जो आपको नहीं आएंगे, ये ध्यान रखना। सवाल ये आता है कि अगर आपको कोई क्वेश्चन आ रहा है, नहीं आ रहा है, पैंसठ क्वेश्चंस अगर GATE BT हो चाहे एक्सेल हो, यही लगभग लगभग कहानी होती है। इनमें से टाइम बहुत इनफ होता है, इसलिए हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है, आराम से सॉल्व करना है। और अगर आराम से सॉल्व करोगे तो ये गारंटी है कि आप आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं, अगर आपने सही प्रिपरेशन कर रखी है थोड़ी बहुत तो। अब नहीं पढ़ रखा है तो उनका कुछ नहीं हो सकता, जिनको जिन्होंने पढ़ रखा है उनकी बात हो रही है। अब सवाल ये उठता है कि अगर आपके पास तीन मिनट पर क्वेश्चंस मिल रहे हैं लगभग लगभग, तो काफी अच्छा है। कोशिश करें कि GATE एग्जामिनेशन में जब भी आप सेंटर पे एंट्री करें, क्या करें, जब भी GATE एग्जामिनेशन में सेंटर पे एंट्री करें तो आपके पास जो है कुछ कंडीशंस आते हैं, उन कंडीशंस को मद्देनजर रखते हुए बात किया जाए तो आपके पास जो है कोशिश करें कि शुरुआत जो हो रही है, शुरुआत मतलब स्टार्टिंग जो हो वो किसी ऐसे क्वेश्चन से हो जो क्वेश्चंस आपको आता हो। स्टार्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्टार्टिंग का मतलब है कि आपको क्वेश्चंस आना चाहिए। ऐसे क्वेश्चन, चाहे अमीनो एसिड का क्वेश्चन है, पीआई का क्वेश्चन है, एंजाइम का क्वेश्चन है, टेक्निक्स का क्वेश्चन है, biochemistry का क्वेश्चन है, प्लांट का क्वेश्चन है, माइक्रो का क्वेश्चन है, ये मैटर करता ही नहीं। मैटर ये करता है कि जो भी पहला क्वेश्चन आप ऑप्ट करें, the first question is important. एक शिकार आपने पकड़ लेना है।
अगर आपने पहला शिकार सही पकड़ लिया तो बाकी क्वेश्चन शिकार आसान से पकड़ सकते हो। तो first question is very important, इसको ढूंढो जो आपको आता हो, कोशिश करो सबसे पहले। वो क्वेश्चन हो जाने के बाद आपका कॉन्फिडेंस ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा, और जब ऑटोमेटिकली कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा तो फिर आपको फर्दर ज्यादा दिक्कत नहीं होगी बाकी के क्वेश्चंस में, क्योंकि पहला क्वेश्चन अगर नहीं बनता ना तो फिर कॉन्फिडेंस मोराल डाउन होता है, और जब मोराल डाउन होता है तो फिर दिक्कत क्या होती है कि हमें ऐसा लगने लगता है कि यार अब बाकी क्वेश्चंस भी नहीं बनेंगे या बहुत डिफिकल्ट पेपर है, और आता हुआ क्वेश्चंस भी क्या होता है, गड़बड़ हो जाता है। इसलिए हमेशा ध्यान रखें, बेसिक टर्म्स के ऊपर मैंने क्या बात करने की कोशिश करी, बेसिक टर्म्स के ऊपर मैंने यही बात किया कि ये क्विक रिकॉलिंग शुरू कर दे, ठीक है। दूसरा रिकॉल फॉर्मूले का भी करें। तीसरा प्रैक्टिस जो है लेके जाए डेली। फोर्थ पॉइंट कि जो भी है फर्स्ट क्वेश्चंस को हमेशा ध्यान रखें कि वो इंपॉर्टेंट है। फिफ्थ पॉइंट, आपके पास टाइम इनफ होता है GATE के लिए, तो वरी करने की जरूरत नहीं है। इन कुछ बेसिक चीजों को अप्लाई करें, मेहनत आपको करनी है। यहाँ पे मैं कुछ ऐसा नहीं बता रहा हूं जो बहुत हार्ड एंड फास्ट रूल है, बट थोड़ा सा इस वीडियो के माध्यम से जुड़ने से ये होता है कि जो लोग अभी थोड़े शिथिल चल रहे होते हैं, थोड़े से नम चल रहे होते हैं, उनमें एक एनर्जी आ जाती है, अरे सर बोल रहे हैं तो कर लेते, मैं कुछ गलत थोड़ी बोल रहा हूँ, कुछ अलग बोला या कुछ नया कुछ अच्छा, ये थोड़ी है कि ये बहुत कुछ नया बता दिया, नॉर्मल सी बात है। लेकिन क्या है कि कभी-कभी सामने वाले से सुन के आ जाता है अंदर से कि करना चाहिए, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि आप जरूर इस चीज करें। तो ये होप कि आपके पास आइडिया लग गया होगा कि GATE के लिए जो है, चाहे बीटी के हो चाहे एक्सेल के हो, 10 दिनों तक नो न्यू टॉपिक, क्या बोला गया, नए टॉपिक को पढ़ने की गलती ना करें, सिर्फ जो पढ़े हैं उसको क्विक रिकॉल करें और प्रैक्टिस करें, फॉर्मूला रिवाइज करें और जितना हो सके जो है अपने मूड को काम और कूल रखे रहें। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में जो है आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Till, till then, bye bye, take care and all the best.